तो नमस्कार दोस्तों, GOSWAMI AGRI CLASSES में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो देखिए, अभी लास्ट क्लास में हमने है जो बीएसटीसी की जो जीके के क्वेश्चन थे उनको सॉल्व किया था और अभी जस्ट क्लास में हमें जो शिक्षण अभिक्षमता और अभिवृत्ति के क्वेश्चंस को हल करेंगे। तो देखिए, जो सबसे पहला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा संप्रेषण में बाधक है? निम्नलिखित में से कौन सा संप्रेषण में बाधक है? तो इसका जो सही आंसर है वो क्या है? तो सांस्कृतिक समानता, अधिक दुष्चिंता और स्पष्टता और संक्षिप्तता। तो इसका आंसर क्या है? बी है, अधिक दुष्चिंतता। अगला है क्वेश्चन नंबर 102, जब कुछ छात्र जानबूझकर शरारत करे, कक्षा में अनुशासन को भंग करके करने का प्रयास कर रहे हैं, तो आप शिक्षक के रूप में क्या भूमिका निभाएंगे? तो पहला है, छात्रों को कक्षा से निकाल देंगे, उन छात्रों को अन्य छात्रों से पृथक कर देंगे, अपनी शक्तियों के प्रयोग के विद्यार्थियों को सुधारेंगे, उन्हें आत्मनिरीक्षण का अवसर देंगे और उन्हें व्यवहार को सुधारेंगे। तो इसका सही आंसर क्या आएगा? डी, उन्हें आत्मनिरीक्षण का अवसर देंगे और उन्हें व्यवहार को सुधारेंगे। अगला क्वेश्चन नंबर 103 है कि एक नेता होना चाहिए। तो एक नेता है जो गतिशील, कठोर, कंजूस और अस्पष्ट। तो एक नेता कैसा होना चाहिए? गतिशील होना चाहिए। अगला क्वेश्चन नंबर 104 है, बालिका शिक्षा को महत्व देने का प्रमुख कारण है। बालिका शिक्षा को महत्व देने का जो प्रमुख कारण है वो क्या है? सामाजिक बदलाव में महिलाओं की महत्वपूर्ण भूमिका, महिलाओं के पास समय की अधिकता, महिलाओं को कमजोर शारीरिक क्षमता और महिलाओं की जनसंख्या में कमी। तो पहला ए नंबर है जो सबसे सही कि सामाजिक बदलाव में महिलाओं की महत्वपूर्ण भूमिका। अगला क्वेश्चन नंबर 105, लिखित सामग्री का एक अच्छा मूल्यांकन निम्न में से किस पर आधारित होना चाहिए? लिखित सामग्री का एक अच्छा मूल्यांकन निम्न, निम्न में से किस पर आधारित होना चाहिए? तो एक जो कुछ पढ़ा जाता है उसे पुनः पेश करने की क्षमता, भाषाई अभिव्यक्ति, भाषा और तार्किक अभिव्यक्ति और विषय की समझ। तो 105 का जो सही क्वेश्चन है वो कौन सा है? सी, भाषाई और तार्किक अभिव्यक्ति। क्वेश्चन नंबर 106, विद्यालय मूल रूप से सामाजिक संस्थाएं हैं क्योंकि वे हमारी संस्कृति के मूल्यों और संरक्षित करते हैं और भावी पीढ़ियों को उनको संचार करते हैं। वे सामाजिक प्रगति के तरीकों और साधन सुझाते हैं। वे सामाजिक समस्याओं के समाधान का सुझाव देते हैं। वे समाज द्वारा किए गए दान से संचालित होते हैं। नहीं, क्वेश्चन इसका 106 का ऑप्शन नंबर ए कि वे हमारी संस्कृति मूल्यों और संरक्षित करते हैं और भावी पीढ़ियों को उनका संचार करते हैं। अगला है कि डिस्लेक्सिया संबंधित है, तो ये किससे संबंधित है? क्वेश्चन नंबर 107 में है पढ़ने के विकार से। किससे? पढ़ने के विकार से है। क्वेश्चन नंबर 108 है, विद्यालय के पाठ्य सहगामी क्रियाओं का सर्वाधिक महत्वपूर्ण उद्देश्य है। विद्यालय के पाठ्य सहगामी क्रियाओं का महत्वपूर्ण सर्वाधिक महत्वपूर्ण उद्देश्य है। तो पहला कौन सा है? बच्चों का सर्वांगीण विकास, पाठ्य चर्चा, पाठ्यचर्या में अभिरुचि का विकास, विद्यालय के वातावरण में आकर्षक बनाना, अभिभावक शिक्षण संबंध करना। तो क्वेश्चन नंबर 108 में आएगा क्या?
बच्चों का सर्वांगीण मतलब बच्चों का अच्छी तरह से विकास करना। अगला क्वेश्चन नंबर 109, एक प्रभावी नेता टीम की त्रुटि होने पर जिम्मेदारी स्वयं पर, जिम्मेदारी स्वयं पर लेता है या संपूर्ण टीम की जिम्मेदार बताता है, बाहरी कारक का जिम्मेदार बताता है, त्रुटि होना नहीं मानता। तो इसमें क्या आएगा ऑप्शन नंबर ए कि जिम्मेदारी स्वयं पर लेता है। क्वेश्चन नंबर 110 है कि प्रशंसा का उपयोग करते समय एक अध्यापक कौन सी गलती कर सकता है। प्रशंसा का उपयोग करते समय एक अध्यापक है जो कौन सी गलती कर सकता है, व्यक्ति की, व्यक्ति की नहीं कार्य की प्रशंसा करना। अगला है असफलता को संतुलित करने के लिए विद्यार्थी की अवांछनीय प्रशंसा करना, अभिव्यक्ति विद्यार्थी को पिछले प्रयासों के संबंध में प्रगति की प्रशंसा करना और प्रयासों प्रया प्रशंसा सीधे ही तौर पर उचित व्यवहार से जुड़ी हो। तो क्वेश्चन नंबर 110 का जो सही आंसर है वो है असफलता को संतुलित करने के लिए विद्यार्थी के अवांछनीय प्रशंसा करना। क्वेश्चन नंबर 111 है, शिक्षण के लिए गतिशील दृष्टिकोण का अर्थ है। शिक्षण के लिए गतिशील दृष्टिकोण का अर्थ है, तो इसका जो आंसर है वो देखते हैं कि शिक्षण सशक्त और प्रभावी होना चाहिए, शिक्षण ऊर्जावान और गतिशील होना चाहिए, शिक्षक शिक्षण का विषय स्तर होना चाहिए और छात्रों की गतिविधियों के माध्यम से सिखाने की सिखाने की आवश्यकता होना चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर जो 111 है उसका जो सही आंसर है वो क्या है, डी, छात्रों की गतिविधियों के माध्यम से सीखने की आवश्यकता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन नंबर 112, अनुभव पर आधारित व्यवहार में अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन को कहा जाता है। अनुभव के आधार पर व्यवहार के अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन को कहा जाता है। तो इसका जो सही आंसर है वो क्या है, अधिगम। किसे कहा जाता है, अधिगम। एक प्रभावी, एक क्वेश्चन नंबर 113, एक प्रभावी संप्रेषण के लिए संदेश नहीं होना चाहिए, संदेश नहीं होना चाहिए। तो इसका अर्थ क्या है, अनेकार्थ। क्वेश्चन नंबर है 114, नवीन मौलिक और उपयुक्त विचारों का विचारों या कार्यों को उत्पन्न करने की योग्यता संबंधित है। तो किससे संबंधित है, तो इसका जो सही आंसर है वो क्या है, सर्जनात्मक से, सर्जनात्मकता से। क्वेश्चन नंबर 115, एक शिक्षक और स्वयं, एक शिक्षक स्वयं और शिक्षार्थियों के में रचनात्मकता कैसे विकसित कर सकता है? तो वह कैसे विकसित कर सकता है, देखिए किसी रचना का कार्य की प्रशंसा करके, नए लक्ष्य का निर्धारण करके, या नई उद्यमित जानकारी देकर, या विरोचात्मक खेल खेल कर। तो जो क्वेश्चन नंबर 115 है उसका सही है खेल खिलाकर, विरो विचारों उत्तेजक खेल खिलाकर। क्वेश्चन नंबर 116 है कि एक अध्याय के रूप में आप अपने संप्रेषण से प्रभावी बनने हेतु क्या करेंगे। क्वेश्चन नंबर 116 है, तो इसमें क्या है कि विद्यार्थियों के अधिगम स्तर को जानेंगे, समुचित शब्दों का प्रयोग करेंगे, अपने ज्ञान को विस्तृत करेंगे और जोर से बोलेंगे। तो इसका सही आंसर क्या है? बी, समुचित शब्दों का प्रयोग करेंगे। अगला क्वेश्चन नंबर है 117, निम्नलिखित में से कौन से एक अच्छी उपलब्धि परीक्षण की विशेषता है? एक अच्छी उपलब्धि है विश्वसनीयता, वैधता और निष्पक्षता, विश्वसनीयता और वैधता, अस्पष्टता और विश्वसनीय और निष्पक्षता। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए, विश्वसनीय, वैधता और निष्पक्षता। अगर कुशल नेतृत्व में कुशल नेतृत्व की सफलता का रहस्य है कि कुशल नेतृत्व की सफलता का रहस्य है तो है पहला है समूह में आपसी विश्वास, समूह में सामंजस्य, और है समूह की हित में गतिविधियां और समूह उदासीनता। क्वेश्चन नंबर 118 है, उसका सही आंसर क्या है? समूह हित में गतिविधियां, समूह हित में गतिविधि। अलग बालकों में क्वेश्चन नंबर 119 है कि बालकों में किसी भी व्यवसाय के प्रति पूर्व धारणा का विकास होता है तो किसके द्वारा होता है? अभिभावकों के द्वारा होता है। क्वेश्चन नंबर 120 है कि निम्नलिखित में से कौन सा, कौन सी मूल्यांकन विधि पक्षपात एवं व्यक्तिनिष्ठ हो सकती है? कौन सी हो सकती है? तो वह इकाई परीक्षण, अवलोकन, सूची और उपलब्धि परीक्षण। तो इसमें क्या हो सकता है? उपलब्धि परीक्षण। अगला क्वेश्चन नंबर 121, 121 क्या कहता है? देखिए कि विद्यार्थियों के सहयोग की भावना बढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सबसे प्रभावी होगा? विद्यार्थियों में सहयोग की भावना बढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सबसे प्रभावी होगा? तो व्यक्तिगत प्रतिस्पर्धा का आयोजन, गृह कार्य देना, सहयोग पर पुस्तकें बताना और समूह खेल का आयोजन। तो समूह खेलों का आयोजन। अगला क्वेश्चन नंबर 122 है, निम्नलिखित में से कौन सी रणनीति सीखने के लिए अभिप्रेरणा की सहायता सहायता करती है? अभिप्रेरणा जो मोटिवेशन हो सहायता करता है किस प्रकार? बहुत आसान कार्य कर देना, नकारात्मक फीडबैक है ना, और क्या है प्रयत्नों की अपेक्षा बुद्धि का श्रेय देना और स्पष्ट लक्ष्य और दिशा निर्देश। तो क्या है? स्पष्ट लक्ष्य और दिशा देना। अगला है क्वेश्चन नंबर 123, यदि आपको सामान्य छात्रों के साथ साथ एक दिव्यांग छात्रों को पढ़ाने का अवसर मिले तो आप उसे कक्षा में किस प्रकार का शिक्षण देना चाहेंगे? उस पर अतिरिक्त ध्यान नहीं देंगे क्योंकि अधिकांश विद्यार्थियों को परेशानी हो सकती है। कक्षा में सहानुभूति सहानुभूतिपूर्वक उसका ध्यान रखेंगे। आप सोचेंगे कि यह उसके भाग्य और अतः आप कुछ नहीं कर सकते। उसके लिए आगे की पंक्ति की सीट की व्यवस्था करेंगे और सुविधाजनक गति को अध्यापन का प्रयास करेंगे। तो इसका जो सही आंसर क्या है कि कक्षा में सहानुभूति से उसका ध्यान रखेंगे।
क्वेश्चन नंबर 124, शिक्षण विधि के चयन में ध्यान रखना चाहिए। शिक्षण विधि के चयन में ध्यान रखना चाहिए। जो शिक्षण विधि है उसके चयन में किस प्रकार ध्यान रखना चाहिए? तो विषय वस्तु की प्रकृति पर, विद्यार्थियों की मानसिक स्तर पर, उपलब्ध संसाधनों पर और विद्यार्थियों के जेंडर पर। तो इसमें विद्यार्थियों के मानसिक स्तर पर करना चाहिए। अगला है सृजनात्मक संबंधित है। जो सृजनात्मकता संबंधित है तो सृजनात्मक अभिसारी, अपसारी और क्या एलो एल्गोरिदम और क्रमबद्ध। तो ये किससे है? अपसारी चिंतन से है। किससे? अपसारी, अभिसारी चिंतन से है, सॉरी। अगला है कि जो सॉरी एक क्वेश्चन नंबर 126 है कि कक्षा का माहौल नहीं होना चाहिए। कक्षा का माहौल कैसा नहीं होना चाहिए? भरोसेमंद, धमकी भरा, ध्यान रखने वाला और सम्मानपूर्ण। कैसा नहीं होना चाहिए? धमकी भरा नहीं होना चाहिए। अगला है टोरसे के अनुसार सृजनात्मकता के आयाम है। सृजनात्मकता के आयाम है मौलिकता, लचीलापन, धारा प्रवाहित और नवीनता, अभिप्रेरणा, लचीलापन, मौलिकता, वांछनीयता, उपयोगिता, नवीनता, उत्पादकता, अभिप्रेरणा। तो इसमें क्या आएगा? ऑप्शन नंबर ए, मौलिकता, लचीलापन और धारा प्रवाहित। अगला क्वेश्चन नंबर 128 है कि अध्यापक की कार्य क्षमता को बढ़ाया जा सकता है। कि अध्यापक की, की जो कार्य क्षमता है उसको कैसे बढ़ाया जा सकता है? परीक्षा फल के अनुसार पदोन्नति देकर, कठोर प्रशासन के द्वारा, उसके कार्य की सराहना करके और अच्छा वेतन देकर। तो इसके उसके कार्य की अगर हम सराहना करेंगे तो और भी अच्छा कार्य करेगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस है, ग्रीष्मावकाश के व्यावसायिक संवर्धन के कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस स्थिति में आप कोशिश करेंगे कि परिवार को समय दे पाए और व्यावसायिक संवर्धन कार्यक्रम में भी भाग ले सके। किसी भी माध्यम से व्यावसायिक संवर्धन कार्य के में जाने से बचने का प्रयास करेंगे। ग्रीष्मावकाश हेतु पूर्व आयोजित कार्यक्रमों को स्थगित और व्यावसायिक संवर्धन कार्यक्रम में जाएंगे। व्यावसायिक संवर्धन कार्यों कार्यक्रम में जाएंगे किंतु पूर्ण समय न बैठकर जल्दी वापस आएंगे। तो इसमें कोशिश करेंगे कि परिवार को समय दे। अगला क्वेश्चन नंबर 130 है, रिपोर्ट कार्ड तैयार करने का उचित नहीं है। मतलब रिपोर्ट कार्ड तैयार करने में क्या उचित नहीं है? रिपोर्ट स्वयं व्याख्यात होनी चाहिए। रिपोर्ट में विद्यालय द्वारा तय किए गए सभी मापदंड होने चाहिए। रिपोर्ट कार्ड में नकारात्मक टिप्पणी होनी चाहिए। रिपोर्टिंग करते समय भाषा स्पष्ट होनी चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर जो 130 है उसका जो सही आंसर है कि रिपोर्ट कार्ड में नकारात्मक टिप्पणी होनी चाहिए, सॉरी नहीं होनी चाहिए ना, रिपोर्ट नहीं होनी चाहिए। हालांकि डब्ल्यू एच ओ का मूल्य जीवन कौशल, मतलब जो डब्ल्यू एच ओ द्वारा मूल्य मूल जीवन कौशल में।
किसे शामिल नहीं किया गया है? तो इसमें किसे शामिल नहीं किया गया है? गणितीय कौशल, अंतर्वैयक्तिक संबंध कौशल, समस्या समाधान कौशल और आत्म जागरूकता। तो इसे किसमें शामिल है? आत्म जागरूकता। अगला है, अगला है 132 कि एक शिक्षक की सबसे महत्वपूर्ण चुनौती है कि एक जो शिक्षण है उसकी जो सबसे महत्वपूर्ण जो चुनौती है वो क्या है? कि छात्रों को गृह कार्य करवाना, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को मनोरंजक बनाना, कक्षा में अनुशासन बनाए रखना और प्रश्न पत्र तैयार करना। तो यही इसमें क्या है कि कक्षा में अनुशासन बनाए रखना। अगला है क्वेश्चन नंबर 133, एक अध्यापक कक्षा में वातावरण को सुखद रखता है क्योंकि एक अध्यापक कक्षा के वातावरण को सुखद रखता है, सुखद रखता है क्योंकि विद्यार्थी प्रधानाचार्य से शिकायत न करे, समय आसानी से गुजर जाए, सुखद मनोस्थिति के विद्यार्थियों को बेहतर सीखते हैं, विद्यार्थी चुप रहे और अपना व्यक्तिगत कार्य कर सके। तो इसका जो सही आंसर है सुखद मनो मनोस्थिति में विद्यार्थियों को बेहतर सीखते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर 134 है, विद्यार्थियों के अध्ययन के लिए प्रेरित करने हेतु कौन सा तरीका उचित होगा? विद्यार्थियों को अध्ययन के लिए प्रेरित करने के लिए कौन सा तरीका उचित होगा? तो कौन सा तरीका है जो उचित होगा? विद्यार्थियों को रट कर सिखाने के लिए कहना, ये तो बिल्कुल ही गलत है। नोट्स देना, महत्वपूर्ण प्रश्न बताना और विद्यार्थियों को फीडबैक देना। तो इसमें क्या है? विद्यार्थियों को फीडबैक देना। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा सतत और व्यापक मूल्यांकन प्रणाली के मूल्यांकन में सम्मिलित नहीं है? तो देखिए, परिवार कार्य क्षेत्र, संज्ञानात्मक कार्य क्षेत्र, भावनात्मक कार्य क्षेत्र और मनो शारीरिक कार्य क्षेत्र। इसमें कौन सा आएगा? शारीरिक कार्य क्षेत्र। क्वेश्चन नंबर 136 है, अधिगम के बारे में कौन सा सही नहीं है? अधिगम के बारे में कौन सा सही नहीं है? तो अधिगम एक सतत प्रक्रिया है, अधिगम उद्देश्यपूर्ण है, अधिगम परिपक्वता है और अधिगम परिवर्तन है। तो क्वेश्चन नंबर 136 का जो है, तो अधिगम क्या है? एक परिपक्वता है। अधिगम क्या है? परिपक्वता है। अगला क्वेश्चन नंबर 137, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सृजनशील व्यक्तियों के बारे में गलत है? निम्नलिखित में से कौन सा कथन सृजनशील व्यक्तियों के बारे में गलत है? सृजनशील व्यक्तियों का ज्ञान व्यापक होता है, सृजनशील व्यक्तियों में स्वतंत्र निर्णय लेने की क्षमता होती है, सृजनशील व्यक्ति चिंतन का कार्य में लचीलापन रख दिखाते हैं और सृजनशील व्यक्ति अधिकतर पारंपरिक होते हैं और ए मतलब अस्पष्ट विचारों में रुचि नहीं दिखाते हैं। तो ये कौन सा था? क्वेश्चन नंबर 137। तो सृजनशील व्यक्ति है जो अधिक पारंपरिक होते हैं और अस्पष्ट विचारों में रुचि नहीं दिखाते हैं। इसका आंसर हो जाएगा डी। अलग क्वेश्चन नंबर 138, छात्रों के शैक्षणिक प्रदर्शन में सुधार किया जा सकता है यदि माता-पिता को प्रोत्साहित किया जाए कि वे अपने बच्चे को काम में परीक्षण करें, अतिरिक्त ट्यूशन की व्यवस्था करें, अपने बच्चों को आवश्यक संसाधन उपलब्ध कराएं, बच्चों की प्रगति के बारे में शिक्षकों के साथ आकर बातचीत करें। तो बच्चों को है, इसका जो सही आंसर है तो बच्चों की प्रगति के बारे में शिक्षकों के साथ आकर बातचीत करें। क्वेश्चन नंबर है एक सौ उनचालीस है, निम्नलिखित में से कौन सा सर्जनात्मक विद्यार्थियों को प्रोत्साहित करता है? तो इसका जो सही आंसर है वो क्या है? व्याख्यान नहीं, आज्ञाकारिता नहीं, मस्तिष्क उन्मूलन नहीं और अनुशासन। ये क्या है? मस्तिष्क, और आप ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन नंबर 140 है, एक अध्यापक की सर्वाधिक रुचि होनी चाहिए। एक जो अध्यापक है उसकी सर्वाधिक रुचि क्या होनी चाहिए? विद्यार्थी के सर्वांगीण विकास में, स्व विकास में, सामाजिक विकास में और केवल पढ़ाने में। ऑप्शन नंबर ए, विद्यार्थियों के सर्व विकास में। अगला क्वेश्चन नंबर 141, एक अध्यापक के रूप में आप प्राथमिकता देंगे कि बच्चों की आलोचनात्मक और वैज्ञानिक चिंतन का विकास करें, समय पर पाठ्यक्रम पूर्ण करने में, धीमे अधिगम वाले विद्यार्थियों को सामान्य विद्यार्थियों के समक्ष लाने हेतु प्रयास करें, बच्चों का श्रेष्ठ अध्ययन आदतों को विकास ले। तो क्वेश्चन नंबर जो 141 है उसका है जो बच्चे हैं उसमें जो आलोचनात्मक और वे वैज्ञानिक चिंतन के विकास करें। अगला है कि नई गतिविधियों और उत्पादक कार्यों में संलग्नता के लिए पहल को प्रोत्साहित करने के लिए एक अध्यापक गलतियों के प्रति सहनशील नहीं होता है, विद्यार्थियों के अवास्तविक लक्ष्य निर्धारित करना और उच्च उस दिशा में काम करवाना सिखाता है, विद्यार्थियों को स्वतंत्रता और जिम्मेदारी दिखाने का मौका देता है और कोई भी सहयोग नहीं देता है। क्वेश्चन नंबर जो 142 था उसका जो सही आंसर है वो क्या है? उनके साथ उनके साथ है विद्यार्थियों को स्वतंत्रता, सॉरी इसमें क्या आएगा, विद्यार्थियों को स्वतंत्रता। क्वेश्चन नंबर कौन सा था ये अभी? 142 था कि विद्यार्थियों को स्वतंत्रता और जिम्मेदार दिखाने का मौका देता है। क्वेश्चन नंबर 143 है कि कक्षा को प्रभावी अनुशासन बनाए रखने के लिए शिक्षक को होना चाहिए, छात्रों को वह करने दे जो उनकी पसंद है, छात्रों के साथ सख्ती से पेश आए, छात्रों हल करने के लिए कुछ समस्याएँ दे और उनके साथ विनम्रता और दृढ़ता से पेश कराए। तो इसका क्या आ जाएगा? डी, उनके साथ विनम्रता और दृढ़ता से पेश आए। अगला है कि निम्नलिखित में से किस विधि द्वारा विद्यार्थी का सही मूल्यांकन संभव है? तो पाठ्यक्रम के अंत में मूल्यांकन, साल में दो बार मूल्यांकन, सतत मूल्यांकन और रचनात्मक मूल्यांकन। तो इसका कौन सा है? सतत मूल्यांकन। अगला क्वेश्चन नंबर 145, महात्मा गांधी ने कौन सी शिक्षा पद्धति प्रस्तावित किया? महात्मा जो गांधी थे उन्होंने कौन सी शिक्षा पद्धति को प्रोत्साहित किया? तो कौन सी थी? बुनियादी शिक्षा पद्धति। अगला क्वेश्चन नंबर 146, किस प्रकार के नेतृत्व में विद्यार्थियों को समुचित वृद्धि एवं विकास।